तो कोई एक और कोई ऐसी गाथा आपके मन में हो जिसमें भगवान शिव को इस रूप में समझाया गया हो कि वो महाकाल क्यों है? वो
एक तो बहुत प्रसिद्ध गाथा है मार्कंडेय की।
ओके।
तो मार्कंडेय तो एक ऋषि और उनकी पत्नी थे, तो जो एक बेटा चाहते थे, तो उन्होंने शिव की आराधना की। तो शिव प्रकट हुए और शिव ने कहा कि मैं आपको एक बेटा दूंगा, लेकिन आपको एक चॉइस भी दे साथ में मिलेगा। जो बेटा है या तो वो बहुत लंबा जिएगा लेकिन फिर वो मूर्ख होगा, या तो एक बेटा जो सिर्फ सोलह साल जिएगा लेकिन वो इतना ज्ञानी होगा कि संसार में उसका नाम हमेशा अमर रहेगा।
ओके। हम्म।
तो उन्होंने दूसरा ऑप्शन चुना कि चाहे हमारा बेटा कम जिए लेकिन इतना ज्ञानी निकले कि सब उसको याद रखे। तो वो पैदा हुआ मार्कंडेय। और मार्कंडेय जब बचपन से ही उसने वेदों का पाठ शुरू कर दिया, उपनिषद पढ़ने लगा, तो बहुत ज्ञानी बन गया और कुछ ही सालों में उसका उसकी ख्याति हर जगह फैल गई। सोलह जब सोलहवां साल हुआ तब सुबह उसने उठ के देखा कि उसके माता पिता चिता सजा रहे हैं।
हम्म।
तो उसने पूछा आज ये क्या कर रहे हो? फिर तुम्हारी चिता सजाई जा रही है क्योंकि आज तुम्हें मरना है और हमें ये पता था, Mahadev ने कहा था कि तुम्हारी आज मृत्यु हो जाएगी, लेकिन हमें कोई दुख नहीं है, हम खुशी हैं कि तुम हमारे बेटे हो और तुम्हारे वजह से हमारा नाम भी अमर रहेगा संसार में। तो मार्कंडेय कहता है कि लेकिन मैं अगर शिव की आराधना करूं तो वो मुझे मरने नहीं देंगे, क्योंकि शिव में इतना प्यार है, इतनी करुणा है, मुझे मरने नहीं देंगे।
हम्म।
तो वो आराधना करने लगते हैं भगवान शिव और इस तरह लीन हो जाते हैं उसमें कि जब यम आते हैं मार्कंडेय को लेने तो यम उससे छू ही नहीं पाते।
ओके।
तो यम बहुत नाराज होते हैं कि मेरा तो काम है इसको वापस ले जाना। तो जैसे ही वो दोबारा कोशिश करते हैं, शिव जी प्रकट हो जाते हैं और कहते हैं कि मैं तुम्हें इसे नहीं ले जाने दूंगा, उल्टा इसको मैं इमॉर्टल बनाने वाला, आज से ये मरेगा ही नहीं, ये चिरंजीवी रहेगा।
हाँ।
तो यम कहते हैं लेकिन ये तो रूल्स के खिलाफ है, जिसकी मृत्यु जो जन्म लेता है उसे मरना पड़ेगा और मेरा कर्तव्य है एज यमराज कि इसे मैं करूं।
हम्म।
तो चाहे आप भगवान हैं लेकिन आप मेरे काम के अंदर आ, आप बाधा नहीं डाल सकते। तो दोनों में आर्गुमेंट शुरू होता है और शिव जी यमराज को मार देते हैं। तो क्योंकि शिव जी ने खुद मृत्यु को मार दिया, जो खुद मृत्यु के भगवान है, जो खुद महा जो खुद काल है, तो इसलिए उनको महाकाल या कालजयी या कालांतक ये नाम दिए जाते हैं।
हम्म। ओके।
और कहा जाता है कि मार्कंडेय ने जो मंत्र बोला था जिस वजह से वो नहीं मरा, वो फिर आगे चल के मृत्युंजय जाप के नाम से जाना गया, जिस वजह से कहते हैं कि जब वो आप जाप करते हो तो आपकी आयु बढ़ती है।
ओके, नाइस। आईसीयू से भी आदमी उठ के चला आता है। इसी को लेकर के ये भी कहा जाता है कि काल भी उसका क्या करे जो भक्त है महाकाल का।
एग्जैक्टली।
वेरी इंटरेस्टिंग। इसके बाद हम शिव परिवार को देखते हैं और भगवान शिव एक ऐसे हैं जिनके वाइफ भी हैं, बच्चे भी हैं, दो दो बच्चे हैं, बेटी भी है इवन, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ,
तो एक पूरा परिवार है, गृहस्थ जीवन भी जिए, वैरागी भी बनकर जिए, वैराग्य भी बनकर जिए।
बिल्कुल बिल्कुल
तो शिव के अंदर बहुत कुछ है देखने को, ढूंढने को, समझने को और भूल जाने को।
बिल्कुल बिल्कुल।
और इसीलिए जब शक्ति की बात आई शिव के साथ, तो शक्ति को लेकर कोई गाथा या कोई कथा आपको पुराणों में मिली हो?
जो सबसे पहली बार पुराणों में जब मेंशन होता है अर्धनारीश्वर का, ये तब होता है जब ब्रह्मा ने पूरी सृष्टि रचा दी।
तीनों लोग बन गए, स्वर्ग बन गया, नर्क बन गया, पृथ्वी बन गई। अब उनको चाहिए इसमें जीव होने चाहिए।
हाँ
तो how do I create man, तो मैं कैसे करूँ, उनको समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि वो जो जीव बना रहे थे वो एक ही जेंडर के थे, चाहे वो उनके मानस पुत्र हों या बाद में जब नारद पैदा हुए, नारद ने मना कर दिया कि मैं भी इसमें तुम्हारी सहायता नहीं करूंगा, I would rather be a spiritual person. तो वो समझ नहीं पा रहे थे मैं कैसे करूं। तो वो विष्णु के पास गए। विष्णु ने कहा कि आप Mahadev के पास जाइए, वही आपको सीक्रेट बताएंगे कि कैसे रचना जो आपने की है उसके अंदर कैसे आप लाइफ डाल सकते हैं। तो जब उनके पास गए तो Mahadev ने पहली बार उनके सामने अर्धनारीश्वर का रूप दिखाया। तो वहां पे जब वो रूप उन्होंने देखा तब उनके समझ में आया कि मुझे I have to create two genders.
ओके।
तो जब दो जेंडर होंगे तब उनकी यूनियन से फिर आगे संसार बढ़ेगा।
हम्म।
तो वो पहली झलक जो उनको मिली वो वहां पे मिली। और जो अर्धनारीश्वर की जो बात है ये बहुत इंटरेस्टिंग है विजुअल। बायोलॉजिकली तो यही है कि एक मेल जेंडर एक फीमेल जेंडर है और दोनों को एक साथ आना और कुछ नया जन्म देना।
हम्म।
लेकिन अगर मैं देखूं, मुझे एक बहुत डीपर मीनिंग उसमें दिखता है जो अर्धनारीश्वर का जो कॉन्सेप्ट है।
हम्म।
इसका मतलब ये भी है कि अगर आपके पास एक नैरेटिव है तो उसके लिए आपको एक काउंटर नैरेटिव की बहुत ज़रूरत है। अगर काउंटर नैरेटिव होगा, दोनों मिलेंगे तभी एक थर्ड नैरेटिव बनेगा, तभी जाके आप इवॉल्व करेंगे, हमारी सोसाइटी इवॉल्व करेगी।
हम्म।
तो अगर वाद है तो विवाद भी चाहिए, और वाद विवाद मिलके ही संवाद हो सकता है और तब आप आगे बढ़ सकते हैं।
क्या बात।
तो ये बहुत ज़रूरी बात।